हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम तो दिस चैनल, आम यूर मैच्स टीचर, टोटियम क्लास 10th, CBC इंसाटिव बुक चैप्टर, पेर ओफ लिनेर इक्वेशन्स इन टू वेरियेबल, एक्सराइस 3.6, क्वेश्चन 1, पार्ट 7 को यहाँ पे सॉल्व करेंगे, इसके प्रीविएस अल पार्ट्स हम सॉल्व कर चुके हैं, आप प्रीवेस वीडियोज को वाच करके उन्हें भी अच्छे से समझ लेए, ताकि आपको यह क्वेशन अच्छे से समझ में आ सके हैं, तो यह क्वेशन इस, सॉल्व दी फॉलवविग पेर ओफ एक्क्वेशन्स बाइ रेडूसि तो पहले हम इन इक्वेशन्स को जेनरल फर्म में कनवर्ट केंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, जो एक्वेशन है, आपकी इसे मैं लिख लेता हूं, इसे लिख लेते हैं, 10 इंटू 1 अपान X plus Y plus 2 into 1 upon X minus Y equals to 4, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X plus Y minus 5 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X plus Y minus 5 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे लिख लेता हूं, 15 into 1 upon X minus Y equals to minus 2, इसे upon x plus y and one upon x plus y दोनोई equation में same है तो हम क्या करेंगे इसे Let कर लेंगे Let one upon x plus y equals to u and यहांपर दीके 1 upon x minus y and one upon x minus y बोथ equation में common है तो इसे भी हम क्या करेंगे Let कर लेंगे 1 upon x minus y equals to v ठोशा है अभी हमने इसे Let कर लिया है नाँ equation में put कर दिजिये value को यहाँ पर देखे यह हो जाएगा 10 1 upon x plus y के replace पे u plus 2 1 upon x minus y के replace पे v equals to 4 ठेके यह equation number आपकी 3 and यहाँ पर देखे 15 u minus 5 v equals to minus 2 this is your equation number 4 ठेके जिस्ट हमने के वाल value को अभी put किया है यहाँ पर ओके अभी देखे दोनों ही equation को solve करेंगे हम now from equation 3 and 4 by elimination method अभी यहाँ पर हम elimination method का use करेंगे review करेंगे क्योंकि सबसे easy way होता है ठेके आपको जो भी समझ में आता है जो भी अच्छे से आता है आप उससे solve करिए equation को कोई भी foundation नहीं है आप कोई भी method यूज कर सकते है ठेके यहाँ पर दिखिए यह है 10u plus 2v equals to 4 this is your equation number 3 and यह है 15u minus 5v equals to minus 2 this is your equation number 4 ठेके है हमें by elimination method solve करना है तो यहाँ पर negative sign v का है ठेके तो बट यहाँ पर v का जो coefficient है वो equal नहीं है तो हम equal कर देते हैं ठेके हैं इस equation को अगर हम 5 से multiply कर दें ठेके 5 to 10 हो जाएगा और इस equation को 2 से multiply कर दें 2 5 to 10 v का जो coefficient है वो equal हो जाएगा ठेके तो यहाँ पर देखिए one time लिख लेते हैं 5 10s are 50u plus 5 2s are 10 v equals to 5 4s are 20 इसको 2 से multiply करना है 15 to the 30u minus 15 2 5s are 10 v equals to minus 2 to the 4 ठेक है अभी यहाँ पर देखिए जो 10 v का coefficient है वो equal हो गया है तो 10 से 10 क्या हो जाएगा आपका cancel या नहीं कि यह जो term है वो cancel हो जाएगे ठेक है यहाँ से आपका देखिए 50 plus 30 बोथ add हो जाएगे कि हो जाएगा आपका 80u equals to 20 से minus 4 हो जाएगा तो यह 16 है जाएगा आपका ठेक है यहाँ से इसकी value चाहिए यह यू की value चाहिए तो यहाँ पर यू equals to हो जाएगा 16 by 80 16 1 is a 16, 16 5 is a 80 तो यहाँ से आपका जो यू की value आ गई है अपर देखिए यू equals to 1 upon 5 यहाँ पर आपने यू की value को क्या कर लिया है अभी find कर लिया है अभी हम क्या करेंगे यू की value को equation number 3 में put कर देंगे now putting you equals to 1 upon 5 and equation 3 equation 3 में क्या करिया अभी value put करिया equation 3 देखिए आपकी यह 10u यानिकी 10 into u की value आपके पास 1 upon 5 plus 2 v equals to 4 5 उन्से 5 5 तो यहाँ से आपके पास आगया 2 plus 2 v equals to 4 2 another side पे चला जाएगा आपका यानिकी 2 v equals to 4 minus 2 now 2 v equals to 4 minus 2 यानिकी subtract करने पे 2 बचेगा यहां से हमें v की value चीए तो 2 को हम क्या करेंगे denominator में send कर देंगे यह 2 by 2, 2 and 2 cancel out v equals to आपका यहां से 1 आगया यानिकी v की value भी आपने अभी क्या कर लिया है find कर लिया है ठीक है u and v ठीक है v और u both की value आपके पास है अभी हमने यहां पर क्या किया था 1 upon x plus y equals to u and 1 upon x minus y equals to v को let किया था तो अभी हमें x and y के value चाहिए तो solve कर लिते हैं इसे 1 upon x plus y equals to u हमने let किया था u की value देखे 1 upon 5 है तो यहां पर put कर देंगे हम अभी देखे क्या हो जाएगा 1 upon x plus y equals to 1 upon 5 now by cross multiplication cross multiplication कराएगे तो x plus y equals to y यानिकी x plus y into 1 equals to x plus y ही रहेगा आपका ठीक है x plus y 5 1 को multiply करेगा तो 5 ही रहेगा this is your equation number 5 अभी देखे है हमने let किया था 1 upon x minus y equals to v यानिकी 1 upon x minus y equals to v v की value आपके पास है यहां पर देखे 1 put कर दीजिए यह हो जाएगा 1 upon x minus y equals to 1 denominator में 1 let करके हम cross multiplication कराएगे अभी देखे क्या हो जाएगा यह x minus y equals to 1 क्योंकि 1 1 को multiply करेगा 1 ही रहेगा और x minus 1 1 को multiply करेगा तो x minus 1 ही रहेगा this is your equation number 6 ठीक है now from 5 and 6 now from equation number 5 and 6 5 for 6 को solve कर लिए यहाँ पर दिखी x plus y equals to 5 x plus y equals to 5 and x minus y equals to 1 यहाँ पर दिखी by elimination method y से y आपका क्या हो जाएगा cancel ठेक है x plus x यह हो जाएगा 2x and 5 plus 1 this is your 6 यहाँ से अभी x की value चाहिए तो यह 6 by 2 2 1s are 2, 2 3s are 6 x की value यहाँ से आपके पास कितने आ जाएगी 3, right तो यहाँ से आपने अभी x की value को क्या कर लिया है find कर लिया है तो हम क्या करेंगे भी x की value को equation number 5 में put कर देंगे ठेक है so यहाँ पर देख लीजिए now putting x equals to 3 in equation number 5 equation 5 में put कर देंगे आपकी x plus y equals to 5 है x plus y equals to 5 x की value यहाँ पर 3 so हम put कर रहेंगे 3 plus y equals to 5 3 को another side पर transform करें y equals to 5 minus 3 so y equals to 5 से 3 को subtract करने पर आपके पास आता है 2 okay y के value यहाँ से आपके पास कितने आ गई है 2 x और y बोथ value आपने find कर ली है so final answer अभी हम लिखेंगे hence the solution of the given equation is x equals to 3 and y equals to 2 I hope आपको exercise 3.6 question 1 part 7 बहुत ही अच्छे से समझ में होगा if आपको कोई भी doubt है तिन आप comment box में comment करके मुझसे पूछ सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है then please मेरे चैनल को subscribe करें and bell icon को press करना न बोले ताकि आपको आने वाली notification सबसे पहले में सेगे thank you for watching